आज की वीडियो में हम बोटल में गालिक लगाएंगे यह बोटल को मैंने हाफ में कट करके थोड़ा सा जुरे रहने दिया है नीचे शेक कर लिए हैं तो इसको हम इस तरह से टांग सकते हैं इसमें मैं मिट्टी डालूंगी जो कि मैंने पहले से मिक्स करके रखी होती है जिस क्लव्स हम जो हैं सिर्फ इसकी ग्रीन पार्ट के लिए लगा रहे हैं अगर गालिक के बल्ब भी नीचे जाएं तो उसके लिए फिर बड़े गमले में लगाने परते हैं जिए मैंने पानी में डाल के कुछ दिन के लिए रखे थे तो इनकी नीचे से रूट्स निकलाई है हैं तो बस हम इसको एक एक दो दो फीस को इसके अंदर होल करके हम लगा देंगे इसे मैं यहाँ पे हैंक कर दूँगी हमने कपरे सुखाने के लिए स्टील की रोड्स लगवाई हुई हैं वैसे इस पर जाला वीप नहीं डालते लेकिन मैंने कुछ प्लांस इसमें हैंक किय जो रिजल्ट है, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी, ये 15-20 दिन बाद का रिजल्ट है, ये इतनी ज्यादा इसकी ग्रीन पार्ट से निकला हैं, इसे हम कट करके डाल सकते हैं, इसे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, और इसकी फ्रेग्रिंस भी बहुत अच्छी आत का, ये रखे हुए बहुत सुंदर लगते हैं, इसमें मैं आपनी सोयल िक्स डालोंगी, जो बना कर रखे होती है, और इसमें हम तीन-चार कलव्स एक में लगा लेंगे और तीन-चार दूसरे पॉर्ट में लगा लेंगी छोटे इसमें, तो इसको जो है, जैसे मैंने पहल तरह से ब्रश के साथ नेल्स साफ कर लें तो मिट्टी अंदर गुस जाती है नेल्स में फ्रेंड्स प्लीज मेरी वीडियो अच्छी लगी हो थोड़ी सी हलपफूल लगी हो तो प्लीज इसको सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और कमेंट करके मुझे बताईए आपको कैसी लगी लाइक कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए आप भी अपने गर में इस तरह से चोटी चोटी प्लांट्स लगाएं और फ्रेश सबजी का मज़ा लीजिए थैंक यू फर वोचिंग मैं वीडियो प्रेंज